स्विडन की स्टॉक होम सेंट्रल मस्जिद के बाहर बकरीद के मौके पर कुरान जलाय जाने को लेकर सभी मुस्लिम देशों में भारी गुसा है सुधी, पाकिस्तान, तुर्किय, इरान समिट सभी मुसलिम देशों ने इसलाम के पवित्र परुके मौके पर कुरान जलाये जाने को लेकर स्विडन के अधिकारियों की कड़ी निंदा की है इसलामिक देश मुरक्तों ने तो घट्ना का विरोध करते हुए अपने राजदूत को अनिशित काल के लिए स्विडन से वापस बुला लिया है वहीं इस पूरे मामले में पाकिस्तान के विदेश मंत्राले ने एक बयान जारी किया है और कहा है कि अभिवक्ती की स्वतंतरता के नाम पर भेद भाव, नफरत और हिंसा को बलहाबा देने वाले कृत्यों को सही नहीं ठाराए जा सकता पाकिस्तानी विदेश मंत्राले ने अपने बयान में आगे कहा कि अंतराश्य कानून के तहट देश धार्मिक घ्रिणा की वकालत करने वालो पर रोक लगाने के लिए बाद्य है पश्चिमी देशों में बीते कुछ महीनों के दोरान बार-बार हो रही ऐसी इसलामोफोबिक घ्रिणाए उस कानूनी धांचेक पर गंभीर सवाल उठाती है जो इस तरह के नफरत भरे कृत्यों की अनुमती देता है बयान में मंत्राले ने कहा है कि हम इस बात को फिर से दोरा रहे हैं कि अभीवक्ति कि स्वतंतरता का अधिकार नफरत को बढ़ावा देने और अंतर धार्मिक सद्धाओं को नुकसान पहुचाने का लाइसेंस नहीं देता है पाकिस्तानी विदेश मंत्राले ने अंतराश्टी समुदाय और सभी देशों की सरकारों से इस्लामोफोबिया और मुस्लिम विरोधी नफरत की बरती घटनाओं को रोकने के लिए विश्वस्निया और ठोस उपाय करने का आगरह भी किया है स्विटन पुलिस ने फरवरी में इराग के दूतावास के बाहर कुरान जलाने से रोका था पुलिस का कहना था कि इससे समाजिक सोहार भिगर सकता है एक एंटी नैटो समुव पर कुरान की प्रती को जलाने पर बैन लगाय गया था लेकिन इस साल अपरैल में कोट ने इस बैन को हटा दिया कोट ने कहा कि देश के संविधान के तैट प्रदर्शन कारियों के पास एक जूठ होने और प्रदर्शन करने का दिकार है लेकिन वो देश के सुरक्षा के लिए खत्रा नहीं वनना चाहिए अदालप ने एक अकर इस प्रदर्शन को मंजूरी दी कि ये अभिवक्ती के आजादी है और इसके बाद ही कुरान जलाये जाने की घटना सामने आई जिसके बाद से पूरे इस्लामिक देश खौल गए है वो स्वेडन पर बरस रहे हैं स्वेडन में हुई इस घटना को लेकर वो बहुत जादा गुस्से में है ब्यूरर रिपॉर्ट भारत तक झाल गो स्वेडन झाल पर वो इसके बाद करेंगा झाल